Hey guys, this is Vishnu Solanki और आप देख रहे हैं मैथ्स। सो आज सेकंड लेक्चर सीरीज हम स्टार्ट कर रहे हैं नंबर सिस्टम की। सो आपको रेगुलरली स्टडी करनी है Std-9, ठीक है। सो कुछ टॉपिक्स आज कवर करने हैं। पहला टॉपिक है real number and their decimal expansions. So decimal expansion किस तरह से करें और यहाँ पे कितने अलग-अलग टाइप हो सकते हैं, टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग, रिकरिंग, ये सब क्या है, ये सब अभी हम देखेंगे। सबसे पहले तो ये तीनों एग्जाम्पल है, इसको हम सॉल्व करें। सबसे पहले तो एकदम इजी है, आपने पहले कर चुके हैं इस टाइप के आप एग्जाम्पल, तो चलो सॉल्व करें। First of all ten by three, ten by three you all know that कि इसको कैसे सॉल्व करेंगे। Ten divide by three. So again यहाँ आप जानते हो थ्री थ्री ज़ा नाइन होगा and the remainder is one. और इसको अगर आगे हमें सॉल्व करना है तो यहाँ पे हम पॉइंट लगाएंगे, तो here is a zero. Again three three ज़ा नाइन, आंसर is one. Again zero, three three ज़ा नाइन, आंसर is one. तो आप जान सकते हो, आप देख सकते हो कि रिमाइंडर हमेशा एक आएगा और यहाँ पे थ्री रिकर होता रहेगा। तो इसका मतलब इसका जो आंसर, इसका क्वोशेंट है वो रहेगा three point three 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 dot dot dot. यहाँ पे रिपीट थ्री हो रहा है, रिकर थ्री हो रहा है, जिसको मैं यहाँ लिख सकता हूं three point three recurring. This is a symbol of recurring, ये रिकर हो रहा है। और जब भी कोई रिकरिंग चीज होती है, याद रखना, कोई रिकरिंग वाली चीज होती है वो हमेशा इरेशनल होता है। इरेशनल क्यों होता है? क्योंकि हम उसको पी अपॉन क्यू के फॉर्म में हम उसको नहीं लिख सकते हैं। तो ये रिकरिंग हुआ। सबसे पहले तो यहां मैं देख सकता हूं कि ये रिकरिंग है। दूसरा, यहां पे ये कहीं पे भी टर्मिनेट नहीं हो रहा है। टर्मिनेट मतलब एक जगह डेसिमल फिक्स हो जाना, यहां कहीं पे भी फिक्स नहीं हो रहा है, तो ये नॉन टर्मिनेटिंग है, ये नॉन टर्मिनेटिंग है, रिकरिंग है और इरेशनल है। इरेशनल है। इरेशनल क्यों है? क्योंकि ये कहीं पे भी फिक्स नहीं हो रहा है, इसका पॉइंट आगे रिकर होता जा रहा है। फिक्स होता तो हम उसको पी अपॉन क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, ये आपने कल फर्स्ट लेक्चर में देखा था। Now second example seven by eight. अब डायरेक्टली ये पॉसिबल नहीं होता है, तो यहां पे मुझे जीरो पॉइंट लेना पड़ेगा। एट एट जा सिक्सटी फोर, डिनोमिनेटर सिक्स, अगेन यहां पे जीरो, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, यहां पे क्या रहेगा फोर, अगेन जीरो, एट फाइव जा forty. Now the remainder is zero, that mean remainder zero, इसका मतलब कि बात खत्म, आपका क्वोशेंट आपको मिल गया। क्वोशेंट यहाँ पे क्या मिला, zero point eight seven five. ये, ये देखो यहाँ इसका डेसिमल यानी कि इसके डेसिमल प्लेसेस वो रिकर नहीं हो रहे हैं, ना तो वो नॉन टर्मिनेटिंग है, यहाँ पे एक टर्मिनेट हो चुके, एक जगह फिक्स हो चुके, तो इसका मतलब ये रिकरिंग तो नहीं है। रिकरिंग मतलब एक ही चीज बार बार रिपीट नहीं हो रही है।
तो ये टर्मिनेटिंग है और जो चीज टर्मिनेटिंग होती है वो हमेशा रैशनल होती है। रैशनल क्यों? क्योंकि इसको मैं पी अपॉन क्यू के फॉर्म में लिख सकता हूं। किस तरह से? 875, ये पॉइंट तीन स्टेप पीछे जाएगा तो नीचे डिवाइड में इतने जीरो लगा सकेंगे, तो ये पी अपॉन क्यू के फॉर्म में हम उसको लिख पाए, इसलिए ये क्या है, रैशनल भी है, टर्मिनेटिंग भी है, ठीक है, रिकरिंग नहीं है। अब one by seven, one by seven देखते हैं इसके कितने डेसिमल प्लेसेस हमें आते हैं हमारे पास। सबसे पहले तो जीरो पॉइंट से स्टार्ट करना पड़ेगा, टेन होगा, सेवन वन जा सेवन, now the answer is three, again zero, seven four जा ट्वेंटी एट, ठीक है, answer is two, again zero, seven to जा फोर्टीन, आंसर is six, again zero, seven eight जा fifty six, answer four, again zero, seven five जा thirty five, answer five, again zero, seven seven जा फोर्टी नाइन, now one. देखो ये इतना लंबा प्रोसीजर किया, उसके बाद हमें वन आया। अब वन का मैं जीरो लगाऊंगा यानी टेन होगा, और यहाँ टेन तो ऑलरेडी है, मतलब अब यहां से वापिस ये प्रोसीजर यहाँ रिपीट होती जाएगी, यही लंबी लंबी प्रोसीजर रिपीट होती जाएगी। इसका मतलब यही डेसिमल प्लेसेस बार बार रिपीट होते जाएंगे। इसका मतलब आंसर है zero point one four two eight five seven. अब डॉट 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 लगाना पड़ेगा क्योंकि यही डेसिमल प्लेसेस वापिस रिपीट होने जा, होने जाने वाले हैं। मतलब ये है रिकरिंग, इतने चीजें रिकर हो रही है, इतनी चीजें रिकर हो रही है, मतलब बार बार रिपीट होगी आगे की तरफ, ठीक है। तो ये रिकरिंग है, ये नॉन टर्मिनेटिंग है और ये इरेशनल है। तो इस तरह से हम कोई भी डेसिमल एक्सपेंशन फाइंड करके उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उसकी प्रॉपर्टीज हमें लगा सकते हैं कि वो रैशनल है, इरेशनल है, रिकरिंग है, नॉन टर्मिनेटिंग है। तो ये सब चीजें, ठीक है। तो आपका फर्स्ट मेथड आज इधर कंप्लीट हुआ। ये आपका होमवर्क है, three by thirteen, two by eleven and four, and ये मिक्स फ्रैक्शन है तो इसको थोड़ा आपको सॉल्व कर देना है। एट फोर ज़ा thirty two plus one thirty three by eight कर दोगे आप तो अब ये इजी होगा आपके लिए, ठीक है। So now second method, express in the form of P upon Q. देखो ये मेथड में ऑलमोस्ट सब लोगों को प्रॉब्लम होती है, नाइन्थ वालों को भी इवन अभी, अभी जो करंट सेमेस्टर में है वो। देखो क्या है इसमें, लॉजिकली इसको कैसे सॉल्व करें। तो सबसे पहले ये पॉइंट थ्री सॉल्व करें, easy example. P upon Q के फॉर्म में लिखना है और ये सिंबल है रिकरिंग का, मतलब के यहाँ पे थ्री रिकर हो रहा है, मतलब चलता ही जाएगा। मैं इसको एक्स सपोज कर रहा हूं, ठीक है। अब ये पॉइंट को अगर मैं एक स्टेप पीछे लेके जाऊं तो यहां पे एक जीरो लग जाता है, देखो क्या किया मैंने, ये पॉइंट एक स्टेप पीछे गया तो ऑब्वियसली डिवाइड में क्या करना पड़ता है, टेन करना पड़ता है, वो टेन सीधा इस तरफ चला गया। सिंपल है, एक लॉजिक फंडा समझो, यहाँ जितने भी पॉइंट पीछे लेते हो उतने जीरो यहाँ पे लगते हैं, that's it. Now ten x is equal to, अब देखो कौन से नंबर में मैं एक्स को ऐड करूंगा, एक लॉजिक समझें। अब ये तो सिंपल एग्जांपल है। हम्म, देखो थ्री में मैं zero point three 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 add कर सकता हूं तो मुझे मिलता है three point three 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 three. मैंने इस, इस तरह से उसको स्प्लिट क्यों किया, उसका एक रीजन है। देखो यहां पे इसको मैं स्प्लिट करूंगा नहीं तो एक नंबर को मैं एक्स सपोज नहीं कर पाऊंगा, तो उसको हम पी अपॉन क्यू में बना नहीं पाएंगे। ये नंबर को मैंने दो पार्ट में स्प्लिट किया, थ्री पॉइंट थ्री थ्री यानी three plus zero point three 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 हो सकता है, बट एक कंडीशन है। कंडीशन क्या कि जो ये सेकंड वाला जो ये नंबर है ये, ये आपका x के बराबर होना चाहिए, याद रखना ये हमेशा आपके x के बराबर होना चाहिए। यानी कि मैंने इसकी जगह पे मैंने x लिख दिया क्योंकि ये ऑलरेडी x है, इसको ही हमने x suppose किया है। अब ये x इस तरफ जाएगा तो ten x minus x is equal to three, तो nine x is equal to three, तो x is equal to three by nine, three by nine यानी कि हम लिख सकते हैं वन बाय थ्री। तो आप ये आपको वन बाय थ्री से मिलेगा। आप पी अपॉन क्यू, मतलब इसका पी अपॉन क्यू फॉर्म क्या हुआ, one by three. One by three आप कैलकुलेटर में करोगे तो आपको आंसर आएगा zero point three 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 three, recur होता हुआ दिखेगा। ठीक है, बस इसमें एक ही चीज याद रखनी है, यहां पे जो नंबर है वो x के बराबर होना चाहिए, याद रखना। ठीक है, हम्म, नाउ वन पॉइंट टू सेवन, यहां पे देखो रिकरिंग का सिंबल टू सेवन पे है। ठीक है, सबसे पहले तो इसको x suppose करेंगे, one point two seven two seven two seven. कुछ लोग यहां सेवन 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 रिकर कर देते हैं। एक चीज आपको ध्यान रखनी है, रिकरिंग का सिंबल टू सेवन पे है, दोनों पे है। अब या जितने भी पॉइंट पीछे लूंगा उतने यहां पे जीरो लगेंगे। तो x is equal to, यहां पे मैं दो पॉइंट पीछे लेता हूं क्योंकि रिकरिंग टू सेवन टू सेवन है, सेवन टू सेवन टू नहीं है। अगर मैं यहाँ एक, एक स्टेप पीछे लेता तो रिकरिंग सेवन टू सेवन टू हो जाता, मुझे वो नहीं करना है, मुझे टू सेवन टू सेवन रिकरिंग दिखाना है, इसलिए मैं दो स्टेप पॉइंट पीछे लेके जाता हूं। तो देखो अब रिकरिंग टू सेवन टू सेवन दिख रहा है। ठीक है, अगर एक स्टेप पीछे लेता तो सेवन टू सेवन टू आ जाता, दो स्टेप पीछे ले आया तो यहां दो जीरो लगेंगे।
आपको पता है, ठीक है। Now again अब ये स्टेप इंपॉर्टेंट है, hundred x is equal to कौन से नंबर में मैं एक्स को ऐड करूं, एक्स कौन सा है 1.2727, कौन से नंबर में मैं एक्स को ऐड करूंगा तो मुझे यही नंबर वापस मिलेगा। देखो ये नंबर को हम दो पार्ट में स्प्लिट कर रहे हैं, तो कौन से नंबर में मैं 1.2727 को ऐड करूं तो मुझे ये वाला नंबर मिले। मतलब यहां मैंने 1.2727 ही क्यों लिखा, क्योंकि यहां पे x लिखना कंपलसरी है, ये पहले एग्जांपल में हमने देख लिया है, ठीक है। तो कौन से नंबर में मैं ये ऐड करूं तो मुझे ये मिलेगा, तो इन दोनों का सिंपल सब्ट्रैक्शन करो तो मुझे यहाँ नंबर मिल जाएगा रखने वाला। तो ये पूरा का पूरा कैलकुलेशन मैं दिखाता नहीं हूं, मैं कैलकुलेटर में कर देता हूं। क्या है, one point, sorry, one twenty seven point two seven two seven, okay, उसमें से मैं one point two seven two seven को निकाल दूं तो मेरा आंसर आया 126। तो इसका मतलब मुझे यहां रखना पड़ेगा 126, ये नंबर आइडेंटिफाई करना आपको पड़ेगा। Now hundred x is equal to one twenty six plus, ये नंबर तो पूरा एक्स ही है, यहाँ एक्स लेना कंपलसरी है, एक्स इस तरफ आएगा तो हो जाएगा हंड्रेड एक्स में से एक एक वन एक्स जाएगा तो हो जाएगा ninety nine x is equal to one twenty six, तो x is equal to one twenty six divide by ninety nine, यानी होता है फोर्टीन बाय इलेवन, दोनों को नाइन से डिवाइड करें तो। तो इस तरह से इसको पी अपॉन क्यू के फॉर्म में हमने लिख दिया, ठीक है। Now next example, देखो ये एग्जाम्पल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, यही पूछे जाते हैं, तो इस पे फोकस करो। बाकी नंबर लाइन पे प्लॉट करना या डेसिमल एक्सपांशन, ये सब इजी एग्जाम्पल्स हैं, ये तो आप वैसे ही कर लोगे। Now x, x is equal to zero point four, recurring का सिंबल सिर्फ सेवन पे है, तो हम यहाँ सेवन को ही रिकर होता हुआ दिखाएंगे। अब यहाँ पे एक पॉइंट पीछे लूंगा क्योंकि रिकरिंग सेवन ही दिखाना है, तो x is equal to four point seven seven seven, seven को रिकर होता हुआ दिखाया तो यहाँ पे एक, एक स्टेप पीछे लिया तो यहाँ पे एक जीरो लगा। अब बात कर, करनी है स्प्लिट करने की, यहाँ x को रखना कंपलसरी है, x यानी कि कौन सा, ये वाला 0.477, तो किस में से मैं ये, किस में ये ऐड करूं तो मुझे ये मिलेगा। तो सिंपल इन दोनों का आपको क्या करना है, इधर सब्ट्रैक्शन 4.777, 4.777 माइनस 0.4777, यानी कि 4.2993, यानी कि सिंपल 4.3 ही हुआ। अगर इसको डेसिमल को हम एक्सपेंड करें तो 4.3 ही होता है, ठीक है। सो now 4.3 में मैं ये ऐड करूंगा तो मुझे ये मिलेगा ten x four point three plus, ये तो पूरा एक्स ही है, क्योंकि इसकी जगह एक्स सपोज किया है ना। अब एक्स इस तरफ जाएगा तो हो जाएगा nine x is equal to four point three. यहाँ पॉइंट रहना अलाउेबल नहीं है, यह पॉइंट मुझे निकालना है, तो ये पॉइंट वापस एक स्टेप पीछे लेके जाऊं तो अभी हो जाएगा 43। और जब भी पॉइंट पीछे लेते हो, पॉइंट को पीछे की तरफ डिस्प्लेस करते हो, तो यहाँ पे एक जीरो लग जाता है। तो अब ये हो गया नाइनटी एक्स, तो x is equal to forty three by ninety. इस तरह से आपके एग्जाम्पल से ये सोल्व होते हैं। अब ये दोनों है एग्जाम्पल 0.23 पाई 235 और उसमें 235 235 235 रिपीट हो रहे हैं, रिकर हो रहे हैं। और ये है 0.001 001, तीनों पे रिकरिंग का सिंबल है, ठीक है। तो ये आपको होमवर्क में करना है। Now the last method, plot 3.765 on a number line. It's quite easy for everyone. क्या है, 3.765 को नंबर लाइन पे प्लॉट करना है तो किस तरह से करें? सबसे पहले तो डेसिमल प्लेस देखो, डेसिमल प्लेस कितने हैं पॉइंट के पीछे, 1 2 3, तो इस ये 3 है तो ऑब्वियसली इससे एक ज्यादा, यानी कि आपकी टोटल लाइंस बनेगी वो 4 बनेगी। अब थोड़ा दिमाग लगाओ, 3 है वो 0 और 10 के बीच में आता है, तो मैंने 0 1 2 3 4 ऐसे करके 10 तक मैंने एक्सपेंड कर दिया। अब 3.7, 3.7 कहाँ आता है, 3.7, तो देखो सबसे पहले तो थ्री, 3.7 वो आता है 3 और 4 के बीच में आता है, है ना। तो अब ये लाइन को हम जूम करेंगे, ये लाइन को अगर मैं जूम करूं तो इसका एक एंड 3 रहेगा, एक एंड 4 रहेगा। सॉरी, यहाँ पे लाइन में 3 रहेगा एक एंड और एक एंड रहेगा 4। ये लाइन को जूम करूंगा तो बीच में कौन कौन से पॉइंट रहेंगे, 3.1, 3.2, 3.3, 3.4, 3.5, ऐसे 4 तक रहेंगे। अब क्या है 3.7, 3.7 ये रहा, 3.76 वो 3.7 और 3.8 के बीच में आता है। ये 3.7, ये 3.8, इन दोनों के बीच में 3.76 आता है। तब इसको जूम करेंगे, इसको जूम करेंगे तो ऑब्वियसली यहाँ पॉइंट 3.7 रहेगा, यहाँ पे 3.8 रहेगा और उसके इंटरमीडिएट टर्म्स यानी कि 3.71, 3.72, 3.76, 3.73, 3.74 वो सब यहाँ आने वाले हैं। फोकस करना है 3.76 पे, 3.76 ये रहा, 3.77 ये रहा, 3.765, 3.76 और 3.77 के बीच में आता है यहाँ पे, यहाँ। और इसको जूम करेंगे तो अब ये एक एंड पे रहेगा, ये दूसरी एंड पे रहेगा। तो अब जो लाइन बनेगी वो बनेगी 3.761, 3.762, 3.763, 3.764, 3.765, that is your number, ये आपका नंबर है। तो इस तरह से आप कोई भी नंबर को नंबर लाइन पे प्लॉट कर सकते हैं। इस तरह से नंबर लाइन आपको एक्सपेंड जूम कर करके अलग-अलग बनानी है, क्रिएट करनी है। यह आपका होमवर्क है 4.2626, यहाँ आप देख सकते हो 26 रिकर हो रहा है, तो इसको आपको प्लॉट करना है नंबर लाइन पे, पर एक शर्त याद रखो, सिर्फ फोर डेसिमल प्लेस, हाँ सिर्फ फोर डेसिमल प्लेस तक आपको नंबर लाइन में इसको प्लॉट करना है। डेसिमल प्लेस फोर है तो ऑब्वियसली आपकी नंबर लाइन बनेगी वो फाइव बनेगी, पांच अलग अलग नंबर लाइन पे आपको प्लॉट करना है। सो ये लेक्चर सीरीज टू कंप्लीट होता है यहाँ पे। अब कल लेक्चर सीरीज थ्री आएगा जिसमें ये पूरा चैप्टर ही कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ध्यान बनाए रखिए, हम सिलेबस कवर कर रहे हैं, आपका फ्री टाइम चल रहा है। और वीडियो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए तो आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you and have a good day.